Welcome to my YouTube channel friends. तो आज मैं आपको गोरखपुर महानगर के पादरी बाजार चौराहे पर बन रहे शानदार फोर लेन फ्लाईओवर का कंस्ट्रक्शन अपडेट एक बार फिर से देने जा रहा हूं। आज हम देखेंगे कि कितना काम उसका हो चुका है और काम में तेजी आई है कि नहीं आई है और कब तक बनकर रेडी हो जाएगा। तो आज मैं आपको पूरा पूरा डिटेल के साथ वीडियो दिखाने वाला हूँ। तो वीडियो में आगे जाने से पहले अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा ताकि गोरखपुर में जो भी डेवलपमेंट के काम चल रहे हैं उन सभी प्रोजेक्ट पर वीडियो देखने को मिलती रहे। तो अभी हम आ चुके हैं झील बाईपास रोड में और ये रास्ता तो गाइस आप देख ही पा रहे होगे काफ़ी शानदार फोर लेन इसको बनाया गया है, लेकिन इस रास्ते में एक ऐसी कमी है जो कि अभी तक पूरी नहीं की जा सकी है। वो कमी गाइस कि अभी तक डिवाइडर पर स्ट्रीट लाइट लगाने का काम पूरा नहीं किया जा सका है। प्रशासन को जल्द से जल्द इस रोड में भी स्ट्रीट लाइट का काम जल्द से जल्द पूरा कराने की कोशिश करनी चाहिए। और फाइनली गाइस अब हम आ चुके हैं पादरी बाज़ार चौराहे के पास, जहां पर शानदार फोर लेन फ्लाईओवर का काम चल रहा है। और ऐसे तो गाइस अपने महानगर में जो भी नए फ्लाईओवर बन रहे हैं वो या तो फोर लेन वाले बन रहे हैं या फिर सिक्स लेन वाले ही बन रहे हैं। और अभी तो फ़िलहाल इस फ्लाईओवर का कंस्ट्रक्शन स्टेटस देखकर ऐसा लग रहा है कि काम में बहुत ज़्यादा तेज़ी तो होता हुआ फ़िलहाल तो नहीं दिख रहा है मुझे। और ये जिधर से गाड़ी आ रही है उधर वाला रास्ता चला जाता है खजांची चौराहे की तरफ, तो वहीं इधर लेफ्ट साइड में ये जो रास्ता सीधे आप देख पा रहे हो ये चला जाएगा सीधा कौवाबाग पुलिस चौकी की तरफ। और ये पादरी बाजार चौराहा है और इस चौराहे से भी दो रास्ते और गुजरते हैं, जो कि एक असुरन चौराहा तो एक पिपराइच रोड के लिए चला जाता है। और बहुत जल्द असुरन से लेकर के इसी पादरी बाजार चौराहा होते हुए पिपराइच तक वाली सड़क को भी फोर लेन बनाने का काम बहुत जल्द शुरू होने वाला है। ऐसे तो काम अब तक शुरू हो गया होता है, लेकिन व्यापारी और दुकानदारों के प्रदर्शन के चलते असुरन पिपराइच फोर लेन के काम में डिले हो गया था, क्योंकि प्रशासन 28 मीटर चौड़ा सड़क बनाना चाहता था। इसको लेकर बहुत ज़्यादा विरोध हुआ, तब जाकर अब इस सड़क को साढ़े बीस मीटर चौड़ा ही बनाया जाएगा, जिनमें असुरन से लेकर पादरी बाजार चौराहे तक साढ़े बीस मीटर रहेगा, फिर पादरी बाजार चौराहे से लेकर के पिपराइच तक वाली सड़क 28 मीटर ही रहेगी। अब आगे हमें जैसे असुरन पिपराइच फोर लेन पर अपडेट मिलेगी मैं आपको दोबारा वीडियो के माध्यम से शेयर करने वाला हूँ। और फिलहाल तो ये जो फ्लाईओवर बन रहा है पादरी बाजार चौराहे पर, तो ये flyover Asuran Pipraich four lane road के ऊपर ऊपर से ही निकल जाएगा। और यही है पादरी बाजार चौराहे पर बन रहा फोर लेन फ्लाईओवर, जिसकी लागत लगभग 100 करोड़ रुपए के आसपास आ रही है और इस फ्लाईओवर की लंबाई लगभग 700 मीटर के आसपास होगी। अब इसके बाद तो मैं आपको पादरी बाजार फ्लाईओवर का कंस्ट्रक्शन अपडेट कम से कम मैं तीन चार महीने बाद ही दूंगा, क्योंकि गाइज अगर काम स्पीड में रहता तब तो मैं आपको जल्दी जल्दी अपडेट दे पाता, लेकिन इस बार मुझे ऐसा लग गया है कि काम बहुत तेज़ी से होता हुआ मुझे नहीं दिखाई दे रहा है।
तो अगर इसके काम में बहुत ज़्यादा तेज़ी आ जाएगी और ठीक ठाक अगर इसका काम हो चुका होगा तब जाकर मैं आपको दोबारा से अपडेट देने वाला हूँ। और पादरी बाजार चौराहे से गए जहाँ दूर दूर तक आपको रेसिडेंशियल कॉलोनियाँ दिख रही हैं, तो बता दूं कि उन सभी कॉलोनियों में से ज़्यादातर एरिया अभी भी नगर निगम में शामिल नहीं हो पाए हैं। जहाँ जहाँ तक आपकी नज़र जा रही है इधर के एरिया में नगर निगम एरिया को अपना विस्तार करना चाहिए, क्योंकि लगभग एक लाख से भी ज़्यादा आबादी इस क्षेत्र में भी निवास करती है। और इस पिपराइच रोड में नगर निगम को जंगल धूसर तक विस्तार करने की ज़रूरत है, क्योंकि इस इलाके में तेज़ी के साथ बड़ी-बड़ी रेसिडेंशियल कॉलोनियाँ बनती ही जा रही हैं। और इस रोड में अभी तक कोई भी बड़ी रेसिडेंशियल प्रोजेक्ट या फिर कमर्शियल प्रोजेक्ट ने दस्तक भी नहीं दिया है। शायद इसका मुख्य कारण ये भी हो सकता है कि क्योंकि पिपराइच रोड अभी तक फोर लेन भी नहीं बन पाया है, तो वहीं दूसरी तरफ नगर निगम भी ज़्यादा दूर तक विस्तार भी नहीं कर पाया है। और जैसे गाइस मैप में आप देख पा रहे हो, तो जो भी आप येलो सर्किल देख रहे हो, तो गोरखपुर के पादरी बाजार चौराहे पर बनने वाला फ्लाईओवर कुछ इसी शेप में होने वाला है। और ये जो सर्किल मैं आपको दिखा पा रहा हूँ, तो आप गाइस देख पा रहे होगे कि काफ़ी तेज़ी के साथ रेजिडेंशियल कॉलोनियों का सैटेलाइट व्यू मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये कॉलोनियाँ अभी भी गोरखपुर नगर निगम का हिस्सा नहीं बन पाई हैं। अब नगर निगम से हम यही उम्मीद करते हैं कि आने वाले कुछ समय में ही अपना विस्तार जंगल धूसर तक कर दे तो ज़्यादा बेहतर होगा गोरखपुर शहर के विस्तार के लिए भी। और गाइस बहुत जल्द मैं आपको गोरखपुर में बन रहे खोराबार टाउनशिप, चिलुआ ताल प्रोजेक्ट, इसके अलावा मानीराम के पास बन रहे मैसरा फोरलेन फ्लाईओवर पर भी अपडेट मैं देने वाला हूं। तो अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। तो मिलते हैं फिर किसी नए वीडियो में फिर किसी नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।